हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये latkan. ये देखिए इस तरीके से latkan, और ये जितनी सुंदर लग रही है ना उतना ही इनको बनाने में आसान है। तो ये देखिए, तो चलिए शुरू करते हैं इनको बनाना। तो फ्रेंड्स ये देखिए, दो कपड़े लिए हैं मैंने, तीन इंच लंबाई के और तीन इंच चौड़ाई ली है दोनों ही कपड़ों की। अब हमें क्या करना है, ये जो latkan है हमने इस लेस से बनानी है। ये लेस लगाएंगे तो और भी इसमें खूबसूरती आ जाएगी। तो इस तरीके से हम इसको सील लेंगे। जो सीधा वाला है वो अंदर की साइड रखना है और यहाँ से शुरू करेंगे हम इसके सेंटर से। और ये लेस लगानी है ना हमने, पहले लेस लगा लेते हैं यहाँ पर। तो इस तरीके से लगाएंगे। और ये लाइन भी यहाँ पे हाफ में ही ख़त्म करेंगे। तो ये कोने से हम लेस को काट लेंगे ताकि जो इसका कोना है ना वो अच्छे से निकल जाए जब हम इसको पलटाएंगे। तो ये देखिए यहाँ से भी काट लिया है मैंने। इस तरीके से कोने पे कट भी लगा लें। अब इसको हम पलटा लेंगे। तो ये देखिए, और यहाँ से जो इतना मुंह खुला हुआ है ना, इसको हम इस तरीके से कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से हमने बाद में सिलाई लगानी है। जब हम अपनी डोरी लगा लेंगे फिर हम यहाँ से भी सिलाई कर लेंगे। जब तक यहाँ पे ऐसे करके एक सिलाई लगा लेते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से करने के बाद ना हम इसमें जो कपड़े की कतरन होती है ना वो भर लेंगे। अगर आपको वो नहीं भरना है तो एक जो फाइबर वाली कॉटन आती है ना वो भी आप इसमें भर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने तो कुछ कपड़े की कतरनें इकट्ठी की हुई हैं, मतलब काट के रखी हुई हैं। तो हम यहाँ से इस तरीके से इसमें डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से मैंने इसमें भर लिया है कतरन। अब क्या करना है, इसमें डोरी लगानी है। तो फ्रेंड्स मेरे पास तो ये डोरी है जो रेडीमेड बाज़ार में मिल जाती है, इस तरीके से मोटी पतली जैसी भी आप लेना चाहें, पर आप कपड़े की डोरी बना के भी, सेम कपड़े की डोरी बना के भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये यहाँ से मैंने इतना मुँह खुला छोड़ा था, तो यहाँ से इस तरीके से हमें ये अंदर डाल देना है और जो हमने ये खुला छोड़ा है ना इतना भी हम बंद कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, वैसे तो ये हमारी latkan पूरी तैयार है। अगर आप ऐसे रखेंगे तो भी बहुत ही अच्छा लग रहा है, सुंदर लग रहा है। पर मेरे पास इस तरीके से ये latkan पड़ी है जो रेडीमेड आती है ना, वो मैं यहाँ पे नीचे लगा लूँगी। आप चाहे मोती वोती हो वो भी लगा सकते हैं। तो मैं लगा के एक दिखा देती हूँ आपको। तो ये देखिए इस तरीके से आप रेडी कर सकते हैं। या तो kurti के बैक में लगा सकते हैं नेक पे, या फिर लहंगे वगैरह में भी आजकल बहुत चल रहे हैं। ये देखिए दो और रेडी कर किए हुए हैं मैंने। और इसमें तो ये देखिए कपड़े का ही मैंने डोरी लगाया है इस तरीके से, और बहुत ही सुंदर लगते हैं ये। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.